नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और amit saha की जोड़ी एक ऐसी जोड़ी है जिसने पूरे विपक्षी दल को परेशान करके रखा है। अभी के समय में देश के राजनीति के केंद्र में माने जाने वाले ये दो नेता एक बेहद मजबूत दोस्त भी हैं और सूत्र बताते हैं कि 90 के दशक से ही इन दोनों की दोस्ती शुरू हुआ था, जिसने विरोधियों को गुजरात में धूल चटाना शुरू कर दिया था। दोनों पर ही विपक्ष दलों द्वारा आरोप लगाए जाते हैं कि उन्होंने सरकार में रहते हुए उद्योगपतियों को फायदा पहुंचाया और खुद भी पॉकेट भरा। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि PM Modi या amit saha में से किसके पास ज़्यादा संपत्ति है। लोकसभा चुनाव हो या कोई आम चुनाव हो, नामांकन के दौरान प्रत्याशियों को चुनावी हलफनामे में अपनी संपत्ति का खुलासा करना होता है। पीएम नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश के बनारसी सीट से इस बार लगातार तीसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं। दूसरी ओर वही गृह मंत्री amit saha गांधीनगर सीट से चुनावी मैदान में हैं। ऐसे में नामांकन में दी गई जानकारी के अनुसार यह पता किया जा सकता है कि दोनों में से ज़्यादा अमीर कौन है। पहले बात प्रधानमंत्री के करते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नेटवर्थ यानी कुल संपत्ति उनकी तीन करोड़ दो लाख छः हज़ार आठ सौ नवासी रुपया का है। यह जानकारी उनके चुनाव आयोग को दिए गए हलफनामे से सामने आई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने इस हलफनामे में यह बताया है कि उनके पास 31 मार्च 2024 तक करीब बावन हज़ार नौ सौ बीस रुपये कैश थे। इसमें से उन्होंने अट्ठाईस हज़ार रुपये चुनावी खर्च के लिए निकाले। वहीं PM Modi की सेविंग अकाउंट में एफडी और अनडिपॉजिट समेत करीब दो करोड़ पचासी लाख रुपए हैं। PM Modi ने बताया कि उनके एसबीआई की गांधीनगर ब्रांच वाले अकाउंट में तिहत्तर हज़ार तीन सौ चार रुपये जमा है और वहीं बनारसी के एसबीआई अकाउंट में सात हज़ार रुपये डिपॉजिट है। PM Modi ने बताया कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में करीब नौ लाख बारह हज़ार रुपये जमा कर रखे हैं। इसके अलावा PM Modi के पास करीब दो लाख सड़सठ हज़ार सात सौ पचास रुपये की चार अंगूठी भी है। PM Modi के पास ना तो कोई घर है और ना ही गाड़ी है और ना ही कोई अचल संपत्ति है यानी ज़मीन जायदाद है। PM Modi की सैलरी की बात करें तो उन्हें करीब हर महीने दो लाख रुपये का वेतन मिलता है। इस वेतन में डेली अलाउंस के साथ संसद भत्ता और अन्य सरकारी भत्ते भी शामिल हैं। तो चलिए अब बात हम amit saha के करते हैं। PM Modi से amit saha कई गुना ज़्यादा अमीर है। amit saha की कुल नेटवर्थ लगभग 36 करोड़ रुपए की है। दिलचस्प बात यह है कि इतनी बड़ी नेटवर्थ होने के बाद भी amit saha के पास कोई कार या वाहन नहीं है। amit saha के लोन की बात करें तो उन पे करीब पंद्रह लाख सतहत्तर हज़ार रुपये का लोन है। इसके अलावा उनके पास चौबीस हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये कैश है। अचल संपत्ति के मामले में amit saha के पास करीब सोलह करोड़ इकतीस लाख रुपये से अधिक की संपत्ति है। चुनाव आयोग को दिए गए हलफनामे के मुताबिक गृह मंत्री amit saha का शेयर मार्केट में भी निवेश है। amit saha के पास शेयर बाजार के लगभग 179 लिस्टेड कंपनी के शेयर है। इसके अलावा उनके पास 79 गैर सूचीबद्ध कंपनी के भी शेयर है।
Amit Saha की पत्नी के पास भी मोटी संपत्ति है। Amit Saha की पत्नी का नाम सोनल साहा है, जिनके पास करीब 22 करोड़ 46 लाख रुपए से अधिक की चल संपत्ति है। इनमें नकदी, बैंक बचत, स्टॉक निवेश, डिपॉजिट के साथ साथ सोने, चांदी और गहने भी शामिल हैं। इसके अलावा उनकी अचल संपत्ति का जिक्र करें तो यह करीब छः करोड़ पचपन लाख रुपए से अधिक का है, जो विभिन्न स्थानों पर आवासीय संपत्ति शामिल है। हमारे द्वारा दी गई इस छोटी सी जानकारी अगर आपको अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ही जल्द मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।